डब वापस ओन करेंगें अउन करके इसको अच्छे से ड़ीघ करें this के है मसीन ओन होगी मून होने के बाद में इसह अच्छे से चेक करना है कर दो कि मसीन्हीं चल रहे है या नहीं और वापस से चेक करना कार्षी इसको वेड रखेंगे प्लेटफॉम को टच करने पर क्या आता है प्लेटफॉम को टच करने पर सेंस कर रहा है अब हम इस पर वेट रखके चेक करने पर दस केजी रखते हैं यह 10 वेट है जो अपने रखा है दस केजी वेट रखने पर एक डिस्प्लेट पूरा दस केजी वेट दर्शाएगा यह पूरा दिखा रहा है दस केजी वेट यानि कि मशीन अपनी एकदम ओके हो गई है यह मसीन इंडेस्ट्री में लगाई जाती है तो यह बहुत अच्छी मसीन है अब इसमें कुछ वेट और रखेंगे है कि कुछ वेट और रखेंगे जिससे अपने को कन्फर्म हो जाए कि वेट बिल्कुछ सही दिखा रहा है इसलिए इसमें कुछ वेट और रखते हैं यदि फिर पांच केजी वेट रखा जाए तो यह पांच केजी ही दिखाना चीए यानि कि टोटल पंदह किलो वेट हो जाता है इससे मशीन पूरी पूर्ण रूप से चेक हो जाती है इसलिए पांच केजी और रखके देखेंगे यह पूरा 20 यानि कि 20 किलो वेट हो जाता है दस पांच पांच पूरा 20 किलो वेट है मशीन पूरा 20 किलो वेट दिखाएगी इसके बाद में हमें कन्सार्म हो गया कि मशीन बिल्कुल सही हो चुकी है अब इसका डिस्प्ले कवर वापस से फिट करना पड़ेगा इसका डिस्प्ले कवर वापस से फिट करेंगे इसके लिए यह डिस्प्ले कवर वापस से लगाये जाएगा इसमें चार इसको लगेंगे कि अधिस्प्ले कवर अबस्पिट किया गया कि इस प्रेंग के बाद में इस प्रेंग पीछे से फिटिंग किये जाएंगे मशीन एक दना ओके हो गई यह अब इसके पूरे इसकूर वापस प्रिपेर वने के बाद पूरे इसकूर चारों के चारों वापस लगने हैं और आपकी मशीन बिलकुल ओके है अब हम मसीन को चेप करने के लिए वापस मसीन को चेप करने के लिए वापस एक एक करके वापस पूरे वेड उतारने हैं पूरे वेड अटाने से हमें पूर्ण रूप से विश्वास हो जाएगा कि मसीन एकदम ओके है सबसे पहले हम पांच केजी वेड इसे अटाएंगे इसको अटाने पर अब बसता है 15 किलो पूरा वेड बसता है कि अब इसके बाद फिर से हम पांच किलो वेड अटाएंगे कि अब पूरा वेड अटाने पर पूरा जीरो जीरो आना चीह है इसका मतलब मसीन बिल्कुल ओक है काम करने के लिए 10 kg वेट हट आया तो बिल्कुल जीरो जीरो आ गया इसका मतलब है मसीन बिल्कुल ओक है और यह मशीन एकदम काम करने के लिए ओके और आप इसको ले जा सकते हैं और यूज कर सकते हैं अब इसमें कोई प्रोब्लम नहीं है अब इसको वापस हॉफ कर देते हैं ओके